हलो एवर्वाइन आज हम बात करने वाले हैं एक बाइपास पूर्णर या बाइपास कटर की जिससे हम बढ़या से किसी भी पौदे की पूरूनिंग कर सकते हैं यह हमारा फालकन फाइन कट पूरूनर है और सबसे अच्छी बात यह है कि इसकी जो स्प्रिंग है वो हीडन है और वो जल्दी से खराब होते नहीं है है आप किसे भी अपने प्लद काम करने वाले व्यक्ति को आप उनको दे दो तो इस जल्दी खराब नहीं होगा और यह बहुत ही अच्छी पूरूनर है फालकन का यह बाइपास अप्रू नर है क्योंकि यह बाइपास में आपके और इसका जो ब्लेड है बहुत सार्प है और इसे फालकन कंपनी का नाम भी है और सब कुछ बढ़िया है इसका सो ग्रिप की बात करें तो कम से कम आपकी उंगली के बरावर जो कट हो उसको आसानी से यह कट कर सकता है तो इतनी मोटी कट होती नहीं जानली क्योंकि हम प्रून कि मैं बात करूं तो फालकन की जितने भी औजार है वो बहुत अच्छे होते हैं अब आप यह मेरे पौदा देख रहे होंगे यह विंटर में काफी इस पे पाला गिरा है सुख गया है इसकी प्रूनिंग की आज बात करें तो यह छोटी सी टैनी है और इसको मैं यहां से प कर ले आ सकें और नए कर ले आएंगे तो अच्छे से दिखो अब मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे कटिंग होई है कि आप देख पाएंगे एकदम फाइन कट किया कहें भी कोई भी इसमें अलग सी कोई कट नहीं है और बहुत अच्छे से कटिंग हो रही है मुझे इस पूरे पौदे की कटिंग करनी है ताकि इसमें अच्छे से नहीं करने आ सकें जिसे यह वाला कला है इसके मुझे जरूत नहीं है क्योंकि यह मैंने नहीं रखना है इसलिए मैंने इसको नीचे से कट किया है और मुझे यह वाला भी नहीं रखना है प्लस मुझे इसमें नई साखा हैं चाहिए यहां पर तो मुझे यहां से इसे कट करना पड़ेगा यह पिंग गवाबा है बट सर्दियों में काफी डैमेज हुआ है और अकसर में देखा है आपके ज़्यादा बड़े पौदे नहीं चल पाते हैं इसमें गमलों में तो उसे स आपके पौदे ही होने चाहिए जो सर्वाइवल जिनका हो सके आप इसको देख पाएंगे इसको भी कट करने कोई बड़ी बात नहीं बड़ मैं इसको कटना करके इस मुझे और ज़्यादा करने चाहिए करें इनको उपर से ही कट करोंगँ मैं इनको ऊपर से कट करोंगा को अई ऐसल बहुत सारे कल्यले आच चुके तैंद मैं इनको उपर से कट कर दूँगा ताकि इनमें और भी जादा कल्यैने suspense कि इतने नई कले निकलेंगे उन भी फ्रूट लगेगा कि अर्मॉस इसकी प्रूणिंग हो चुकी है आप देख पाएंगे बहुत अच्छे से प्रूणिंग हुई है कि देखो यहां फल लगाते हैं इसकी जुरुत नहीं है इसको हटा दिया खासकर यह पूनर जो होता है यह आपके जितने भी कच्छी साखा या नहीं जो गीली साखाएं होती है उनको काटने में बहुत ही अच्छा कारगर सापित होता है ना कि सूखी का मलब साखा फाइन कट इसका नाम इसलिए है क्योंकि इसका ब्लेड एक तरफ होता है और अच्छे से कटिंग करता है जब भी आप कोई कटिंग करें या कुछ करें उसके बाद इसको हलका से ओयल लगाएं इसके उपर ताकि इस पर कोई जंग या कुछ अवरोधक ना लगे बाकि फाल पी बहुत अच्छी है पकड़ने में बहुत अच्छी सिस्तेमाल हो रहा है सो सभी भाईयों को मैं यही सला दोंगा कि फॉलकन फॉलकन कंपनी का ही बाइपास पुरुनर खरीदें थैंक्यू